मैं आज देश के उन सभी वीर युद्धाओं को भी सद्धांजली दे रहा हूँ, जिनका आठ दिसंबर को हेलिकॉप्टर हाथ से में नीधन हो गया। भारत के पहले चीफ अब डिफेंस स्टाप जन्रल बिपिन रावज जी का जाना हर भारत प्रेमी के लिए, हर राश्ट्र भक्त के लिए बहुत बड़ी ख्षती है। जन्रल बिपिन रावज जी, जितने जाबात थे, देश की सेनाओं को आत्मन निर्भर बनाने के लिए, जितनी मेहनत करते थे, पुरा बेश उसका साक्षी रहा है। एक सैनिक सिर्फ उसी समय तक सैनिक नहीं रहता, जितने दिन वो सेना में रहता है। उसका पूरा जीवन एक योध्धा की तरह होता है, अनुशासन, देश की आन बान शान के लिए, वो हर पल समर्पित होता है। गीता में कहा गया है, नैनम चिद्लन्ती सस्त्राणी, नैनम दहती पावकह, ना सस्त्र उसे चिन्न बिन्न कर सकते हैं, ना अगनी उसे जला सकती है। जनरल बिपिन रावत, आने वाले दिनों में, अपने भारत को नए संकल्पों के साथ, जहां होंगे वहां से, भारत को आगे बढ़ते हुए देखेंगे। देश की सिमाओं की सुरक्षा बढ़ाने का काम, बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने का काम, देश की सेनाओं को आत्म निर्भर बनाने का भियान, तीनों सेनाओं में तालमेल सद्रुड करने का भियान, ऐसे अनेक काम, तेजी से आगे बढ़ता रहेगा। भारत दुख में है, लेकिन दर्द सहते हुए भी, हम ना अपनी गती रोकते हैं, और ना ही हमारी प्रगती। भारत रुकेगा नहीं, भारत थमेगा नहीं। हम भारतियं मिलकर और महनत करेंगे, देश के भीतर और देश के बहर बैठी हर चुनावती का मुकाबला करेंगे। भारत को और शक्तिशाली और समुर्द बनाएंगे। साथियों, यूपी के सपूत, देवरिया के रहने वाले ग्रुप कैप्टन वरुन सीजी का जीवन बचाने के लिए डॉक्टर जी जान से लगे हुए है, मैं मापाटे स्वरी से उनके जीवन की रख्षा की प्रार्थना करता हूँ। देशाच बरुन सीजी के परिवार के साथ है, जिन वीरों को हमने ख्वया है, उनके परिवारों के साथ है। कर दो जिन वीरों का जेवारों करना समूल सासंगrite। अज़ के लगे कंपाने का चार्व्त जान सीजी को बचाने का सिरी हुए है, जिन वीरों के रख़्त